आप सब भक्तों का अंतराश्टिय कृष्ण भावना मृत संक्य और सिप्रस्थापित साथ दियुसिय इस भागवत सब्ता हमें हर दिख स्वागत करते हैं करम सब्ता हैं कि आज भगवान के चर्ण कमलो की छत्र चाया में बैठ कर भगवान की ही लिला श्रवन करने का सुवसर प्राप्त हुआ है सत्य कहें तो भग तो ऐसा आउसर सब को नहीं मिलता है शास्त्र में कहा गया है भाग्यो दयेन बहु जन्म समार जितेन सत संगम चलवते पुरुशह यदावै ऐसा अउसर उसी व्यक्ति को मिलता है जिसके करोडो करोडो जन्म के पुन्य एक साथ उदई हो चुके हैं भग्तो बड़े भाग्ये शाली लोगो को ही भग्तो के बीच में बैड़कर भग्तो के मुख से भगवत कथा श्रवन करने का उसर मिलता है सब को नहीं मिलता है भगवान श्री राम चंद्र भी इस बात को कहते हैं पुन्य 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 बिनू मिलही नसंता पुन्य पुन्य बिनू मिलही नसंता सत संगती संशृति करन्ता भगवान राम चंद्र कहते हैं पुन्य पुन्य बिनू मिलही नसंता यदसादू संत महत्मा जब हमारे जीवन में बहुत पुन्य होते हैं तब जाकर प्राप्त होते हैं रक्तो, संतो का दरशन, महत्माओ का दरशन और महत्माओ की मुख से भगवत कता यह तो भाग्यषाली व्यक्ती को ही मिलती है भाग्य शाली व्यक्ति को यह प्राप्त होता है अतहर इस भाग्य को हमारे जीवन में हमें पूरुन रूप से ग्रहन कर लेना चाहिए और इसका पूरुन लाव प्राप्त कर लेना चाहिए क्योंकि जब दो सच्चे संत आपस में मिलते हैं जब शुद्ध भक्त शुद्ध महात्मा मिलते हैं तब भगवत कथा का गान होता है अब जैसे लोग वैसी बात हैं हमारे देश में कहावद हैं गदे से गदा मिले हमारे भारत वर्ष में कहावद हैं ग्यानी से ग्यानी मिले करे ग्यान की बात जब दो ग्यानी आपस में मिलते हैं तब ग्यान की बात करते हैं ग्यानी से ग्यानी मिले करे ग्यान की बात गदे से गदा मिले करे लातम लात अब जैसे लोग मिलते हैं वैसी बाते होते हैं जब दो भक्त दो संत आपस में मिलते हैं तब भगवान की कथा का गान होता है इसलिए तो लागवत के तृतियस कंद में भगवान कपिल देव ने अपनी माता देव हुती को कह दिया सताम प्रसंगान ममवीर्य संभिरो हे मा मा जब इस संसार में जब संत का समागम होता है तो संतों की मुख से भगवत कथा का गान होने लगता है रब्तों कई बार हम हमारे जीवन में ये शब्द का इस्तिमाल करते है हम सतसंग कर रहे हैं इस एक थोड़ा कम करो हरे क्रिश्ण हरे क्रिश्ण थोड़ा बढ़ा हो हरे क्रिश्ण कई बार हम लोग बोलते हैं कि हम सतसंग कर रहे हैं सतसंग में जा रहे हैं बक्तो सतसंग का वास्तविक अर्थ होता है जहां पर भगवान की कथा का श्रोण हो क्योंकि सत्थ का अर्थ होता है भगवान यह सत्थ शब्द एक मात्र कृष्ण के लिए रिजव्ड है क्योंकि सत्थ एक मात्र भगवान तो सताम प्रसंगान जब संत मिलते हैं तो ममविर ये भगवान की कथा होती है और भगवान की कथा जब हम निरंतर सुनते हैं तो इस संसार के समस्त दूखों से मुक्त हो जाते हैं कितना ही नहीं तजो शनादास अपवर्ग मर्त्मनी शद्दा रतिर भगति अनुक्र मिश्यती यही कथा सुनते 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 धिरे धिरे रदय में शद्दा उत्पन होती है धिरे धिरे भगति उत्पन होती है और धिरे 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 भगवान से प्रेम हो जाता है और यह भागवत कता सुनकर जब भगवान से प्रेम हो जाता है न तब यह संसार फिका लगने लगता है यह संसार का धन मिट्टी का धेर लगने लगता है ये संसार की संपती संसार का पद कीड़े के समान दिखने लगता है जब भगवान के प्रती प्रेम हो जाता है तो अब तो ये भागवत भगवान के प्रती प्रेम उत्पन कराने वाला ग्रंथ है और आज हम इस भागवत को श्रवन कर रहे हैं यह हमारा बहुत बड़ा भाग्य है प्राय है श्रिमत भागवत कथा के प्रथम दिन भागवत की महिमा बताई जाती है अब सब लोग जानते हैं कि जब तक किसी विशय वस्तु का पूर्ण रुप से ज्ञान न हो तब तक उस वस्तु के प्रती श्रद्धा उत्पन नहीं होती है भागवत में श्रद्धा होना अत्यनत आवशक परंतु भागवत में श्रद्धा रखने के लिए भागवत की महिमा को सुनना होगा जब तक भागवत की महिमा को हम नहीं सुनेंगे तब तक भागवत में श्रद्धा उत्वर नहीं हो सकती है अतर सरुप्रतम हम भागवत की महिमा श्रवन करेंगे ये भागवत की क्या महिमा है आखिर इस भागवत को सुनने के लिए इतने बड़े-बड़े मंडप, पंडाल, या श्टेज, इतना खर्चा क्यों किया जाता है आखिर इस वागवत को सुनने के लिए अजा रहागवत को सुनने के लिए इतना खर्चा है झाल झाल भागवत जी की महिमा को सुनना चाहते हैं तो वक्तो भागवत जी की महिमा भागवत जी में नहीं लिखी गई इसका भी एक कारण है यदि भागवत की महिमा भागवत में लिखी जाए यदि भागवत स्वयम ही अपनी महिमा गाने लगे तब तो ये बहुत बड़ा दोश माना जाएगा शास्त्रिय वाशा में इसे आत्मश लागा का दोश कहा जाता है अपने मुख से अपनी प्रशंसा करना ये इस संसार का सबसे बड़ा दोश है और इसलिए भागवत अपने मुख से अपनी प्रशंसा नहीं कर रहा है कि इस संसार में कभी भी किसी भी व्यक्ति को अपना गुणगान स्वेम अपने से नहीं करना चाहिए क्योंकि अपना ही गुणगान करने वाला व्यक्ति महान नहीं माना जाता है मैं आपको एक सत्य बात बताओं वक्तों इस संसार में यदि आपको जानना है कौन व्यक्ति कितना महान है तो उस व्यक्ति की बातों से आपको पता चल जाएगा जो आदमी स्वेम अपनी प्रशंसा करता है समझ लेना चाहिए ये महान आदमी नहीं है और जो आदमी स्वेम अपने आपको नीच मानता है त्रिनाद अपी सू नीचे न जो त्रिन से भी अपने आपको नीच समझता है जो अपने आपको बहुत नीच मानता है समझ लेना चाहिए ये भगवान का बहुत बढ़ा भगता है त्यक्कि महान व्यक्ति कभी भी अपनी प्रशंसा करता है इसलिए तो संतों ने बहुत सुंदर द्रश्टांत दे दिया बढ़ा बढ़ाई ना करे बढ़ा न बोले बोल बढ़ा बढ़ाई ना करे आप मेरा शब्द समझ रहा है न कहते हैं बड़ा बड़ाई ना करे इस अंसार में जो बड़ा आदमी होता है वो कभी भी अपनी बड़ाई नहीं करता है और अपने मुख से अपनी बड़ाई करने वाला व्यक्ति तो मरा हुआ माना जाता है वो जीवित नहीं है जो स्वयम अपने मुख से अपनी बड़ाई करता है मैं तो ये हूँ, मेरे पास इतना पैसा, मैं इतना बड़ा आदमी मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया वो महान नहीं है महावारत में तो वेद्व्याजी कहते हैं वो तो मरा हुआ है एक बार इदिष्टिर महाराज ने महावारत में उस युद्ध में अपना प्रण लिया था और उदर अर्जुन ने भी एक प्रतिग्या की अर्जुन की प्रतिग्या यह थी कि मुझे कोई यदि गाली दे दे तो मैं सहन कर लूँगा परंतु मेरे गांडेल धनुष को कोई गाली दे दे तो उस व्यक्ति को मैं मौत के घाट उतार दूगा और यदि उसे नहीं मार पाया तो मैं स्वयम आत्मत्या करके मर जाओंगा यह अर्जुन की प्रतिग्या शत्रिय की प्रतिग्या थी और माबारत के युद में जब अर्जुन के द्वारा नो दिन तक कोई नहीं मरा तब युदिष्टिर महराज अपने रत को लेकर अर्जुन के पास आए और अर्जुन को बहुत दाटे बोले अर्जुन मुझे तुछ पर बहुत भरोसा था लेकिन आज इस सारा भरोसा तुड़ गया अर्जुन तो कुछ काम का नहीं और ये तेरा गांडिर भी कुछ काम का अर्जुन को तो गाली दिया अर्जुन ने सहन कर लिया परन्तो अर्जुन के गांडिर को जब गाली दे दिया अब अर्जुन की प्रदिग्या थी या तो मैं उसे मार दालू या खुद मर जाओं बड़े भाई खड़े थे और बड़े भाई को अर्जुन कैसे मार पाएंगे इसलिए अर्जुन स्वयम अपने ही गांडिर से आत्मात्या करने के लिए तयार हो गया जैसे ही अर्जुन मरने जा रहा था उसी समय क्रिष्ण ने अर्जुन को रोक दिया अर्जुन ही क्या कर रहा हूँ बले मेरी प्रतिग्या थी और मैं मरने जा रहा हूँ तब क्रिष्ण ने कहा अर्जुन ये धनुश बान से मरने की जरूरत नहीं तुम अपने मुख से अपनी प्रसंसा कर लो मरे हुए माने जाओ ले क्योंकि शास्तर का सितांत है जो अपने मुख से अपनी प्रसंसा कर लेता है वो मरा हुआ माना जाता है मरा हुआ इसलिए तो कहते हैं बडा बडाई ना करे बडान बोले बोल कभी भी बड़ा आदमी अपनी बड़ाई अपने मुख से नहीं करता है और इस प्रसंग में बड़े-बड़े संत द्रश्टांत देते हैं बड़ा बड़ाई ना करे बड़ा न बोले बोल हीरा मुख से ना करे हीरा मुख से ना कहे लाख हमारा मूँ अब हीरा जानते हो हीरा कि हीरा एक ऐसा पत्थर होता है जो बहुत किमती होता है और ये हीरा जो है हीरे की मार्किट में जब उसे बेचने चलते हैं तो सब लोग उसे हीरे का दाम लगाते हैं कुछ लोग कहते हैं ये हीरा एक हजार का है दूसरा आदमी कहता है ये हीरा पचास हजार का है तीसरा आदमी कहता है ये हीरा 40,000 का है चोथा आदमी कहता है ये तो 20,000 का है वास्तों में वहीरा 2 करोड का होता है वहीरा जो है 2 करोड का होता है लेकिन लोग उस हीरे की किम्मत लगाते हैं ये 50,000 का ये 40,000 का 30,000 का कुछ लोग कह देते हैं ये 1,000 का तो कुछ लोग कहते है यह पांच रुपय का सब लोग हीरे का दाम अपनी अपनी जुबान से लगाते हैं लेकिन आज तक हीरा अपने मुख से बोला क्या आप लोग पागल हो गये हो अरे मेरी किमत तो दो करोड की आज तक हीरा अपने मुख से अपना दाम नहीं बोला और इसी लिए वो हीरा है इसी लिए वो हीरा है भग तो उसी प्रकार जो लोग अपने मुझ से अपनी प्रशन सा नहीं करते वो हीरे के समार है और चैतनिय महाप्रभू तो कहते हैं कि जो वास्तविक महान होता है जो वास्तविक भगवान का भग तो होता है वो तो कभी भी किसी के भी सामने ये इजहार नहीं करता कि मैं भगत हूँ जो भक्त नहीं होते हैं वो तो मोटी मोटी कंठी पहनते हैं हाथ में माला जोली पिलग और लोगों को बोलते चलते मैं कृष्ण का भगत हूँ मैं भगत हूँ बस ये संत नाम देव ग्यान देव तुकाराम के बाद मेरा ही नंबर है उसी कोटी का वही लाइन का हूँ लेकिन सच्चे भगत को आप पूछो कि आप भगत हो तो चेतन्य महाप्रव की भाशा में वो यही कहेगा प्रेमेर सुभाव जहां प्रेमेर संबंद सेही माने मोर नहीं कृष्ण प्रेम गंद प्रेमेर सुभाव जिसके रदे में सच्चा प्रेम है जिसके रदे में कृष्ण के प्रती शुद्ध भगती है वो तो यही कहेगा कि मेरे रदे में कृष्ण प्रेम की गंद भी नहीं है मैं भगत नहीं यह यह लड़की को बिठा दी जिए किसके साथ है इस प्रकार से यहां नहीं चलेगा बच्चों को बिठाना पड़ेगा रे कृष्णा रे कृष्णा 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 क रहकर इस जगत के लिए कितना सुन्दर सी धान्त दे दिया है कि बड़ा आदमी कभी भी अपनी बड़ाई नहीं प्रस्तुत करता है इसलिए भागवत जी की महिमा भागवत में नहीं अन्य पुरानों में है अतवेद व्यास जी अन्य पुरानों से भागवत को जोडते हैं और भागवत की महिमा प्रस्तुत करते हैं भागवत की महिमा में अनेक प्रसंग है एक प्रसंग आप जानते हैं कि जब शुक्देव गोस्वामी माराज परिक्षीत को शुमद वागवत कता सुनाना प्रारम ही कर रहे थे उस समय ही कभी नहीं मरने वाले देवता जो स्वर्ग में रहते हैं ऐसे देवता अपने स्वर्ग से अम्रित का कलश लेकर वो शुक्देव गोस्वामी और महराज परिक्षीत की सभा में पधारे और यहां आकर समस्त देवता शुक्देव गोस्वामी को कहते हैं के शुक्देव जी आप महराज परिक्षीत को भागवत कता अम्रित का पान करा रहे हैं आप एक काम कीजिए यह भागवत कता अम्रित का पान आप हमें भी कराईए और इसके बदले में आप स्वर्ग के अम्रित को रख लेजिए ध्यान से सुनिए भक्तो भागवत सुनने के लिए और सुनाने के लिए सबसे पहली योग्यता देवताओं ने कहा के शुगदेव गोस्वामी हम स्वर्ग से अम्रित लेकर आए हैं स्वर्ग का अम्रित हैं आप ये अम्रित रख लीजिए और इसके बदले में आप हमें भागवत कता अम्रित पिला दीजिए जैसे ही शुगदेव गोस्वामी ने सुना तुरंत शुगदेव गोस्वामी कुरोधीत हो गया है कुरोधीत इस बात को लेकर हुए कि ये देवतागण भागवत कता अम्रित की तुलना तुछ स्वर्ग के अम्रित के सार्थ कर रहे हैं शी सुग्देवगो स्वामी ने कहा अरे तुमारा ये स्वरका अम्रीत पत्थर के टुकडे के समान काच के टुकडे के समान और भागवत कथा अम्रीत ये तो पारस मनी के समान तुम ये पत्थर के टुकडे की उप्मा मनी के साथ कर रहे हैं पारस मनी के साथ अभी इसी वक्त यहां से चले जाओ, मैं तो श्राप दे दूँगा, समस्त देवता वहां से चले गए, और बहुत सुंदर उबदेश मिल गया, कि भागवत सुनने के लिए, सबसे बड़ी योग्यता, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, कि पुरानी जी को बुलाएंगे, भागव पर हम अमारे घर पर, परन्तु, पैसे देकर भागवत को नहीं समझा जा सकता है, भागवत को पैसो से नहीं समझा जा सकता है, इस भागवत को प्रेम से, श्रद्दा से और भक्ती से समझा जा सकता है, भागवत को समझने के लिए, श्रद्दा परन्तु, पैसे देकर प्रेम और भक्ति चाहिए ऐसा नहीं चाहिए यह भागवत खरीदने वाला ग्रंथ नहीं है इसे खरीदना नहीं है इसे तो आत्मसाहत करना है इसे प्राप्त करना है और यह कब होगा जब हमारे रदई में भागवत के पती पूर्ण शद्दा होगी प्रेम और भगती होगी इसलिए शुगदेवगो स्वामी ने देवताओ को वहां से भगा दिया और महराज परिक्षित को भागवत सुना दिया और भगतो ये भागवत की महिमा तो देखो कि मात्र साथ दिन शुगदेवगो स्वामी ने परिक्षित को भागवत कता सुनाई और जिस परिक्षित को श्राप लगा था कभी-कभी हमारे शोता गण समझते हैं कि श्राप तो परिक्षित को लगा था हमें तो कोई टेंचन है नहीं परिक्षित को श्राप लगा था कि साथ दिन के बाद वो मरने वाले तक्षक नागा आएगा उसे डस लेगा और उसकी मृत्य हो जाएगी इस श्राप तो परिक्षित को लगा था हमें तो कोई श्राप नहीं भगतो हमें तो परिक्षित महाराज से भी बड़ा श्राप लगा क्योंकि परिक्षित महाराज को क्या श्राप मिला था कि तुम साथ दिन के बाद मरोगे हमारा कोई भरोसा है कि हम साथ दिन के बाद ही मरेंगे या साथ घंटे में मरेंगे या क्या पता साथ मिनिट में मर जाए परिख्षित महराज के जीवन में तो confirm था कि वो साथ दिन के बाद ही मरेंगे लेकिन वक्तो हमारे जीवन का कोई भरोसा नहीं कोई भरोसा नहीं इसलिए तो एक संथ ने कहा क्या भरोसा इस जिंदगी का साथ देती नहीं है किसी का इस जिन्गी का कोई भरोसा नहीं है कमल दल जल जीवन दल मलत गुविंद दास जी अपने भजन में कहते हैं हमारा जीवन कमल के पत्ते की उपर पानी की एक बूंद होती है और हवा आती है पत्ता हिलता है यह गिराए उपानी की बूंद यह गिरी गिरी बस उसी फ्रकार हमारा जीवन यह गया कभ भुकंप हो जाए कभ बहाड आ vorbere ड़ाए कभ अतीवरुष्टि हो जाए कभ अनावरुष्टि हो जाए तो कभ बंप उट जाए मैंने सुना पिछले दिनों यहां कुछ बम फूटे, कब कहां यह फूट जाए, कब हाट अटेक आजाए, कोई भरोसा नहीं है, इसलिए बुड़े होने की राह नहीं देखनी चाहिए, कुछ लोग सोचते हैं कि भजन करेंगे बुड़े होने के बाद, अभी तो चार दिन की चाननी आयश कर लो, बुड़े हो जाएंगे तब भजन करेंगे, लेकिन हम लोग बुड़े होंगे या नहीं यह भरोसा है, इसलिए हमारे ब्रज के संत ने बहुत सुन्दर कहा, देखो भजन करना है न, भगवान का नाम लेना है तो आज और अभी से ही ले लो, क्योंकि अंत समय में हमारी ये जीव हिलेगी या नहीं हिलेगी कोई ठीकाना है, क्यते हैं, शन भंगुर जीवन की कलिका कल प्रात में जाने खिली न खिली, मलिया चल की मंद लहर सुगंद समीर चली न चली, हमारा जीवन के सा है एक शन भंगुर, शन भंगुर, इसका अर्थ हैं प्रत्येक्रशन हमारा जीवन भंग हो रहा है कुछ लोग जब किसी का जन्म दिन होता है न तो happy birthday मनाते हैं खुश होते हैं, पार्टी रखते हैं, नाशते हैं, कूछते हैं, गाते हैं, बही क्या हो रहा है? बहुले हमारे बालक का जन्म दिन है है एक पीड़े है हमारे बालक का यह हमारा जन्म दिन है तो इसमें उचल कुद और नाचने की जरूरत नहीं सब को मिलकर रोने की जरूरत यार मेरे जीवन में से एक साल कम हो गया न भजन किया न भट्ती किया न संसार के प्रति विराग के हुआ न बधवान के प्रति अनुराग हुआ रोना चाहिए भगतो हम लोग जी रहे हैं यह बात तो सत्य है हम लोग जी रहे हैं ये बात सत्य हैं लेकिन इससे करोडो गुना सत्य ये हैं कि हम लोग मर रहे हैं हम लोग जी नहीं हम लोग मर रहे हैं प्रतियेक शन प्रतियेक वर्ष प्रतियेक महिने प्रती घंटे प्रती मिनिट और प्रती सेकेंड हम लोग मर रहे हैं मृत्य के मुख में काल की गाल में हम लोग जा रहे हैं और इसलिए वसंत कहते हैं शनभंगर जीवन की कलि काकल प्रात में जाने खिली न खिली मलियाचल की मंद लहर सुगंद समीर चली न चली कलि काल कुठार लिये फिर तातन कोमल चोट जिली न जिली रटले अरी जिवहा कृष्ण को नाम तु अंत समय पे हिली न हिली ये जिवहा भगवान का नाम कृष्ण का नाम अभी सही रटले क्योंकि अंत समय में ये हिलेगी या नहीं हिलेगी कोई भरोसा नहीं कोई ठीकाना नहीं इसलिए अभी सही भगवान का नाम वरत लेना चाहिए तो महारा आज परिक्षित को तो शराप था पर उन्तों हमारा कोई भरोसा नहीं इस जाती हुई जिन्दगी में ज्यादा से ज्यादा भगवत कथा का शोन कर लेना चाहिए और मात्र साथ दिन तक भगवत कथा का श्रवन करके महाराज परिक्षित भगवान के धाम को प्राप्त हो गए पुरा संसार जानता है शास्त्र भागवत इसका साक्षी है मात्र साथ दिन भगवत कथा का श्रवन करके महाराज परिक्षित का मन भगवान में लग गया और भगवान के दिव्य पार्षद शंक चकर गदा पद्म पितामबर धारण करके आए माराज प्रिक्षित को लेकर वाईकूंट में चले गए और जब प्रिक्षित वाईकूंट में चले गए तब ये बाट तीनों लोक में फेल गई ब्रह्म लोक में जहांपर ब्रह्मा जी रहते हैं उस लोक में ये बात फैल गई कि परिक्षित साथ दिन भगवत कता सुनकर भगवान के धाम में चले गई ये बात जब ब्रह्मा जी के कान में गई कि साथ दिन भागवत कथा सुनकर महराज परिक्षीत वैकुंट चले गए ब्रह्मा जी को विश्वास नहीं हुआ अब मैं तो यही कहता हूँ कि साथ दिन भागवत कथा सुनकर किसी को वैकुंट मिल जाता है इस बात पर ब्रह्मा को विश्वास नहीं हुआ तो आज की मनुष्य को कैसे हो सकता है जीस ब्रह्मा के चार मस्तक है और चार-चार खोपड़ी चार-चार बुद्धी आठाठ आखे हैं इतने सुरुष्टी के प्रथम जीव ब्रह्मा को जब विश्वास नहीं हुआ तो आज का मानव आज का मनुष्य इस पर विश्वास न करिये कोई बहुत बड़ा आश्ष्य नहीं है ब्रह्मा जी ने का हो ही नहीं सकता है साथ दिन भागवत कता सुनकर भगवान की प्राप्ती असंभव एवर तब कुछ लोगों ने का नहीं नहीं ये सत्जी बात है तब ब्रह्मा जी ने का मुझे परिक्षा लेनी होगी बिना परिक्षा की इस संसार में कुछ लोग बिना परिक्षा के समझते नहीं तब ब्रह्मा जी ने परिक्षा लेना प्रारम किया किसकी परिक्षा बगवान के धाम में जाने के लिए इस संसार में जो लोग साधन करते हैं कुछ विदी विदान का फालन करते हैं वो साधन मार की परिक्षा लेने लगे ब्रह्मा जी ने सत्य लोग के तुला बंदवा वो सत्य लोग में ब्रह्मा जी ने बहुत बड़ी तुला बंदवाई तुला जानते हैं न आप लोग सबजी मार्केट में जाते हैं जब टमाटर खरीते हैं एक किलो टमाटर जब वजन करते हैं तो वजन करने का जो काटा होता है उसे तुला कहते है तो यहां तो बहुत छोटा-छोटा काटा होता है ब्रह्मा जी ने बहुत बड़ी तुला बनाई ब्रह्म लोप में क्योंकि परिक्षा लेनी थी और तुला के एक पात्र में साथ तीन भागवत कथा श्रवन करने का फल रख दिया और तुला के दुसरे पात्र में जिसे वजन करते हैं न उस कांटे के उपर तो एक पात्र में साथ दिन भागवत कथा श्रवन करने का फल रख दिया और दुसरे पात्र में भगवान की प्राप्ति करने के लिए कुछ लोग यग्य करते हैं तो जीवन भर तक यग्य करने का फल दुसरे पात्र में रख दिया और ब्रह्मा जी ने फिर जब काटा उठाया तो भागवत, साथ दिन भागवत श्रवन करने का फल भारी और जीवन भर यग्य करने का फल हलका हो गया ब्रह्मा जी सीर खुजाने लगे साथ दिन कथा सुनने का फल एक और और दुसरी और जीवन भर यग्य करने का फल फिर भी ये भागवत सुनने का फल ज्यादा हो गया तब ब्रह्मा जी ने उस यग्य के फल को अटा दिया और जीवन भर तपस्या करने का फल रख दिया बहुत बड़ी बड़ी तपस्या का फल ब्रह्मा जी ने दूसरे पात्र में रखा और एक पात्र में भागवत कता सुनने का फल फिर से काटा उठाया तो वही हुआ भागवत का फल जादा तपस्या का फल कम ब्रह्मा जी विस्मित ब्रह्माज ने तपस्या का फल उतार दिया कुछ लोग भगवान की प्राप्ति करने के लिए अनेक प्रकार की अश्टांग योग इत्यादी क्रिया करते हैं तो ब्रह्माज ने योग का फल रख दिया वही कपालवाती भस्ति का अनुलों विलों यम नियम आसन पनायम प्रत्यार दारनाध्यान समाधी यह जो प्रक्रिया है इसका फल ब्रह्माज ने एक पात्र में रखा दूसरे पात्र में भागवत श्रवन करने का फल और फिर जब तुला उठाई तो वही ब्रह्मा जी को पता चला भागवत का फल जादा और योग का फल कम ब्रह्मा जी सीर खुजाने लगे अब क्या करूँ तो ब्रह्मा जी ने एक पात्र में सातिन भागवत कता सुनने का फल और दुसे पात्र में सभी फल को एक साथ रख दिया तपस्या का जीवन भर तपस्या का फल जीवन भर यग्य का फल यश्चुमेग यग्य वाजपे यग्य सारे यग्य का फल और योग का फल ध्यान का फल ये सारा फल एक पात्र में रखा अब प्रह्मा जी को लगा कि अब तो इसका वजन बढ़ेगा एक पात्र में भागवत साथ दिन भागवत कथा सुनने का फल और दुसरे पात्र में जीवन भर यग्य तपस्या ध्यान योग ये करने का फल और फिर जब ब्रह्मा जी ने तुला उठाई तो ये सारे फल हलके हो गए और साथ दिन भागवत स्वन करने का फल महान हो गया और तब जाकर ब्रह्मा जी को विश्वास हुआ कि नहीं ये बात ठीक है इस संसार में अन्य सारे साधन एक बाजू और भागवत कथा सुनकर दधवान को प्राप्त कर लेना इसका फल है तो ये हैं भागवत की महिमा और इतना ही नहीं इस भागवत की महिमा बताते हुए और एक प्रसंग वेद्वियास जी सुनाते हैं जो मैं आपको संक्षिप्त में बता रहा हूँ एक समय की बात ब्रह्मा जी के प्रतम चार पुत्र सनक सनातन सनंदन और सनक ये चारो सनत कुमार इस संसार में विचरन करते करते बद्रिनात नामक दाम में पहुँचे और वहाँ जाकर उन्होंने देखा कि नारद मुनी कहीं जा रहे हैं बहुत चिन्ता में हैं टेंशन में हैं तब सनत कुमार उन्हे नारद जी को रोग दिया है वलहे देवर्शी कथम ब्रह्मन दीन मुख कुत चिन्ता तुरो भवान आप तो ब्रह्मर्शी हो देवर्शी हो निरंतर अपनी विना पर भगवान का नाम गाते रहते हो नारद मुनी बजाए विना राधी का रमण नामे निरंतर भगवान का नाम गाते रहते हो लेकिन फिर भी आप आज इतने चिंतित क्यों हो अब कौन व्यक्ति कितना चिंता में हैं कितना टेंशन में हैं या कितना खूश है उसको पुछने की जुरुत नहीं पड़ती क्योंकि इंग्लिश में कहावत है face is index of the heart ये जो हमारा मुख है न ये हमारे अंदर क्या चल रहा है इसकी इंडेक्स अनुक्रम मनिका यदि किसी के मुख को आप ध्यान से देखो तो पता चल जाता है इसके अंदर क्या चल रहा है समझ गए नारदमुनी चिन्ता में है पुछ लिया नारद जी आप चिन्ता में क्यों हों क्या बात नारद जी ने कहा क्या बताओं महराज मैं तो वैकूंट ब्रह्म लोक बड़े-बड़े लोकों में भ्रमन करता हूँ मेरी इच्छा होगे कि चलो जाकर मैं पृथवी पर विचरन करूँ और जब मैं इस पृथवी पर आया तो चिन्तित हो गया अब विचार कीजिए नारद जैसे नारद जब पृथवी पर आते हैं तो चिन्तित हो जाते हैं में तो हम लोग इस प०ॕिज़ पर आकर क्यों चिन्थित नहीं रहेंगे नारत जी crear आकर चिन्थित बले आखीर कारण क्या मैं तो भी क्या बतायों मैं इस पृत्वी पर बहुत ब्रह्मन किया और ब्रह्मन करते करते जब व्रिंदावन में गया तो व्रिंदावन में मैंने एक अद्भूत द्रश्य देखा क्या द्रश्य था? बोले एक सोल साल की कनिया दो बुडों के बीच में बैठ कर विलाप कर रही थी दो बुडे आदमी थे उसके बीच में वह कनिया बैठ कर जोर जोर से रो रही थी और मैं वहां से जा रहा था जब उस कनिया ने मुझे देखा तो उस कनिया ने कहा बो बो सादुक्षनम्तिष्ट मत चिंताम अपिनाशय यह सादु आप कुछ शन के लिए यहाँ पर रुक जाएए मेरी चिंता को दूर कीजिए तब नारद जी ने उस कनिया को पूचा बले आप कौन हो मुझे क्यों यहाँ पर रोकना चाहती हो पर आपके साथ यह बुड़े दोनों बुड़े क्या आपके पिताजी है कौन है तब उस कनिया ने नारद जी को कहा कहे देवर्शी नारद मैं कोई साधरन कनिया नहीं मैं साक्षात भक्ती देवी हूँ हम जो भक्ति करते हैं उस भक्ति का मुर्तिमान स्वरुप वहाँ पर बैठाता मैं भक्ति देवी है नारज ने कहा ये दोनों कौन है जो दोनों बुड़े बली ये दोनों मेरे पुत्र है नारज ने कहा कि पुत्र तो मां से छोटे होते हैं यह तुम्हारे दोनों पुत्र तुमसे बड़े केसे हो गए तब भक्ती महराणी अपनी कथा सुनाती है नारत जी में क्या बताओं नारत जी मेरा जन्म द्रविड देश में हुआ द्रविडे अहम उत्पन्ना व्रिद्धी करणा तके गता क्वचित क्वचित महाराष्ट्रे गुर्जरे जिर्णतां गता साक्षा तो भक्ती महराणी कहती है कहें नारत जी द्रविड देश में मेरा जन्म हुआ द्रविड देश में मैं प्रकट हुई और जब द्रविड देश से हैं मैं मेरे दोनों पुत्र ज्ञान और विराग्य को साथ में लेकर करनाटक की और गई तो करनाटक में रहने वाले लोगों ने मुझे स्विकार कर लिया द्रविड में मेरा जन्म हुआ और करनाटक में मुझे स्विकार किया गया और करना तक से जब मैं महाराष्टर में आई हमारे महाराष्टर में तब भक्ती महाराणी थोड़ी सी रोने लगे जब मैं महाराष्टर में आई देखे संस्कृत में क्या लिखा है द्रविडे अहम उत्पन्ना वृद्धी करना टके गता और क्वचित क्वचित महाराष्ट्रे इस महाराष्ट्र में जब मैं आई ही तो मुझे सब ने स्विकार नहीं किया कुछ लोगों ने स्विकार किया और कुछ लोगों ने तो मुझे त्याग दिया धक्का मार के निकाल दिया इसलिए माराष्ट्र एक ऐसा शहर है एक ऐसा राज्य है आप देखोगे इस माराष्ट्र में ज़्यादा से ज़्यादा पाप होता है और इसी माराष्ट्र में ज़्यादा से ज़्यादा भक्ति होती है दोनों चीज संसार की चरम सिमा पर इस माराष्ट में हो रहा है ज़्यादा से ज़्यादा पाप देखो तो इसी माराष्ट में मुंबए में और ज़्यादा से ज़्यादा भक्ती भी जदी देखी गई तो इसी माराष्ट में एक से एक डाकू, एक से एक चोर, लुटेरे, ये महाराष्ट में पैदा हुए और बड़े से बड़े संत और महात्मा, संत तुकाराम, संत नामदेव, संत एकनाथ, संत ज्यानेश्वर और वर्तमान में, हमारे प्रिय महाराज, लोकनाथ महाराज है इन बड़े बड़े संतों का जन्म महाराष्ट तो कवचित-कवचित महाराष्ट ये, इस महाराष्ट में कुछ-कुछ लोगों ने मुझे, मुझे माने भक्ति को स्विकार किया कुछ-कुछ लोगों ने और महाराष्ट से जब मैं वापी, वलशाड, सूरत और गुजरात की और गई तो गुर्जरे, जिरनताम गता गुजरात वालों ने तो मुझे मार ही दाला महाराष्ट में तो फिर भी ठीक है लेकिन वहां तो विलकुल मार दाला और मैं बुड़ी हो गई मेरे पुत्र ग्यान और वेरा के बुड़े हो गए तब हम तीनों गुजरात राजस्थान से होकर इस वरिंदावन जैसे पवित्र शेत्र में आये नारजी, वरिंदावन के प्रभाव से मैं तो जवान हो गई, लेकिन मेरे बच्चे अभी भी बुड़े हो गए है और मुर्चित होकर गिर गए नारजी, मैं साक्षाद भक्ति देवी हूँ और ये दोनों पुत्र मेरे हैं, ग्यान और विराग्य पर ये दोनों बुड़े हो चुके हैं, बस नारजी आपके चरणों में एक ही निवेदन कि आप मेरे बच्चों को जीवित कर दीजिए, इसे जवान बना दीजिए नारजी ने कहां, मैं तो एक साधान आदमी मैंने पहले ही कहां, बड़ा आदमी कभी भी अपनी बड़ा ही नहीं करता है नारजी ने कह दिया, मैं आपके बच्चों को कैसे प्रकट कर सकता हूँ कैसे जवान बना सकता हूँ तब भक्ती मारानी कहती है, नारजी मैं आपके प्रभाव को जानती है इस संसार में, जैसे इस संसार का हीद करने के लिए बगवान भासकर सूर्य देव रोज सुब़ प्रकट होते हैं और पूरे जगत का हीद करते हैं ठीक उसी प्रकार इस संसार में रहने वाली सभी आत्माओं का हीद आप करते हैं संसार का हीद करने के लिए आप सूर्य के समान हो पर नारजी क्या मैं नहीं जानती हूँ एक पांच साल का बालक जो अपना घर छोड़कर निकल गया था भगवान की प्राप्ति करने के लिए वो यहां तक ये भी नहीं जानता था कि भगवान कौन है भगवान कहां मिलेंगे कैसे मिलेंगे लेकिन बस आप उस बालक को मिल गए उस बालक का नाम था दुरू और आप उसको मिल दिये दो मिनट में आपने उसको इतना उपदेश दे दिया कि छे महिने में भगवान विश्ण को नीचे उतार दिया अपने सामने प्रकट कर दिया और दुरू तो पाँच साल का था और उनका जन्म हुआ था कयादु का पुत्र इरना कश्मू और कयादु का पुत्र तो मा के गर्व में था और उस गर्व में ही आपने ऐसी सिक्षा दे दी कि जन्म से ही वो भक्त राज-प्रलाद के रूप में प्रकट हो गया आप ही इस जगत का हीद कर सकते हो नारज जी आप मेरा हीद कीजिए जब इस प्रकार से निविदन किया तब तुरंद नारज जी उन बूड़े हुए बूड़े हो गये ग्यान और वेराग्य को जिवित करने के लिए उनके पांस गये और वहाँ जाकर नारज जी उनके कान में वेदो के मंत्र बोलने लगे एक से एक वेदो के मंत्र का पाठ करने लगे यहां तक उन्होंने भगवद गीता का पाठ किया परन्तु इन श्लोक और इन वेदो के मंत्रों का लगातार पाट करने पर भी ज्ञान और वेराग्य जीवित होने की बात दू रही वो हिले तक नहीं जब नारजी ने बहुत प्रियास किया उसी समय आकाश मानी हुई नारजी आपका ये कार्य विफल हो जाएगा यदि आप ज्ञान और वेराग्य को जीवित करना चाहते हो पुनह जवान करना चाहते हो तो आप सत पुरुषों के द्वारा सत कर्म कराओ इतना बोलकर आकाश वानी बंद हो गई अब नारज मुनी सोचने लगे कि आकाश वानी ने कहा सत कर्म करो तो इस अंसार में सत कर्म क्या है यह बहुत बड़ा प्रश्ण है सत कर्म क्या है अच्छा कर्म किसे कहते है संसार में तो सब लोग अपनी अपनी बुद्धी से अपने अपने कारिय को ही सत कर्म मानते है आप किसी डॉक्टर को पूछिए सत कर्म क्या है अच्छा कारिय क्या है तो वो यही कहेगा बस दूसरों को दवाई देना इंजिक्शन मारना, डॉक्टरी पढ़ना यही सबसे बड़ा काम है यही सत कर्म है आप किसी वकिल को मिलिये और पुछिए को मिलिये क्या है सबसे अच्छा कर्म क्या है बोले वकिलात करना, केस लड़ना यही सबसे अच्छा कर्म है तो आप किसी डाकू को पूछिए चोर को पूछिए सत कर्म क्या है बोले अच्छे से चोरी करना और पकड़ा नहीं जाना यह सबसे अच्छा कर्म है सब लोग अपनी अपनी बुद्धी से सत कर्म को नियत करते हैं नारदमुनी बिल्कुल confused सतकर्म क्या है और सतकर्म क्या है इस प्रश्ण का उत्तर डूढ़ने के लिए नारदमुनी व्रिंदावन से बद्रिनात चले गए हरिद्वार से जो बद्रिनात चार दाम है न वहां बद्रिनात नाम के दाम में गए और वहीं चिंतित होकर वह डूढ़ी रहे थे तब तक उनको हो ब्रह्मा जी के चार पूत्र मिल गया है सनक सनातन सनंदन और सनक अब नारद जी ने कहा कि मैं तो डूढ़ रहा था सतकर्म किसे कहते हैं अब आप ही बताईए सतकर्म क्या है देखिए हम लोग तो अपने अपने कारिय को सतकर्म मानते हैं लेकिन ब्रह्मा जी के प्रतम चार पूत्र भगवान के ये अवतार सतकर्म किसे कहते हैं कहते हैं नारत जी आप ही भूल गए आप साक्षात भगवान के मनो अवतार हों वेद्व्यास जी के गूरू हों जिस ब्रह्मा जी से आपने है इसका ज्ञान ग्रहन किया और इस संसार को प्रसारित किया आप ही भूल गए नारत जी इस संसार में सबसे बड़ा सत कर्म यदी कोई है तो एक जगह पर बैठकर भागवत कथा का अश्रवन करना जब तक ज्ञान और विराग्य भागवत कथा का अश्रवन नहीं करेंगे तब तक वो जीवित नहीं होंगे भक्ती ज्ञान विराग आनाम विवेको वर्दते महान बक्त ये भागवत कथा ही एक ऐसी कथा है जिससे भक्ती ज्ञान और विराग्य ये तीनों का वर्दन होता है भागवत कथा ही है कैसी कथा है इसलिए कहां कि सतकर्म एक मात्र भागवत कथा है तब नारज जीने कहां मुझे सतकर्म का तो उत्तर मिल गया और सतपुरुष जो है वो तो आपके अलावा सतपुरुष और कौन हो सकते हैं इसलिए नारज जीने कहां कि है महापुरुषो है सतपुरुषो हम आपके मुझे से भागवत कथा सुनना चाहते हैं वक्तुर संसार की प्रतम भागवत कथा नारद मुनी और्गेनाईज कर रहा है नारद मुनी ही प्रतम भागवत कथा का आयोजन कर रहा है नारजी ने कहा कि आप वक्ता बनिये तो चारो भाई एक दूसरे के सामने देखने लगे आप वक्ता बनिये मतलब नारजी ने कहा आप चारो वक्ता बनिये मैं चार-चार व्यास्पिट लगा दूँगा इस दुनिया में जब पहली भागवत कता हुई तो उसमें चार व्यास पिट थी सनकादी को निकादे को बागवत कता के लिए अच्छा स्थान चाहिए बागवत कता के लिए चार वस्तु बहुत महत्व पुरुन है सबसे पहला है स्थान और स्थान के बाद गान बागवत कता के लिए अच्छा स्थान चाहिए जहां शोल शराबा ना हो बगतो स्थान का दो अर्थ होता है आप लोग बड़े बुद्धिमान हो इसलिए इस बात को समझ पाओगे चैतनिय महाप्रभु कहते हैं भागवत पड़िय भागवत स्थाने ये बंगला भाशा है आप लोग भी बंगाली हो और आप लोग के आशिरवाच से मैं भी कुछ बंगला जानता हूँ तो कभी कभी बोला करता हूँ लेकिन कुछ बूल हो जाए तो आक्समा कीजिए गा हम सीख रहा है बागवत पड़ी हो भागवत स्थाने चैतनिय महाप्रभु कहते हैं कि भागवत को भागवत के स्थान में ही पढ़ना चाहिए तो इसका तो अर्त हो भागवत के स्थान मे पढ़ना चाहिए मतलब अच्छे स्थान में वास्तों में मैंने यहां आकर देखा कि भागवत सुनने के लिए सबसे अच्छी जगा है चारमोशी यहां तर शुन्दर शांत वातावरन शुद्ध वातावरन और हमारे शहरों में तो बहुत कुला हल होता है शोर शराबा होता है और लोगों के मन में चिंता होती है कि अब ऑफिस में जाना है ऑफिस जाना है कथा के बाद फिर ट्रेन पकड़ना है और घर पर जाना है तो स्थान भागवत के लिए स्थान महत्तु प्रुना है तो स्थान का एक अर्थ होता है जगा और दुसरा अर्थ क्या होता है स्थान माने बोलने वाला चेतनी माप्रुव क्या केते हैं बागवत पड़ी है बागवत स्थाने बागवत को सुनना चाहिए बागवत के मुख से अर्थात बागवत को इस बागवत कता को भक्त के मुख से ही सुनना चाहिए आप कोगे यह भागवत हम जो सुन रहे हैं वो तो टीवी में भी आती है अब हम लोग गर से क्यों यहां चल कर आया टीवी में देख लेंगे भक्तो विश्णु पुरान में लिखा है और शिल्परवपाजी भी कहता है कि भागवत को शुद्ध भक्त के मुख से सुनना चाहिए अब क्या पता टीवी में जो भागवत आती है वो भक्त है या नहीं आज तो ज़्यादा तर लोग पैसे कमाने के लिए भागवत कता बोलते हैं ये भागवत को प्रेम का गरंद नहीं इसको बिजनेस बना लिया है चंद पैसों के लोग में भागवत कता बोलते रहते हैं भागवत कहने का लक्ष पैसा होता है अब आप इतना सोचिए कि जो आदमी जो वक्ता तुच्छ धन की आसकती से मुक्त नहीं हो पाया वो अपने श्रोताओं को संसार की आसकती से कैसे मुक्त करा सकता है इसलिए भागवत तो भागवत के मुक्त से ही एक भागवत बड़ भागवत शास्त्र आर भागवत भक्त भक्ति रस पात्र एक भागवत तो जो आपके सामने एक ग्रंत रखा है वो भागवत है जिसमें अट्राइजार श्लोक हैं बारह सकंद है जो ग्रंत के रूप में एक भागवत बड़ भागवत शास्त्र परन्तु तो दुसरा भागवत कौन सा है, जिनों ने इस भागवत को अपने जीवन में उतार लिया है, जो कृष्ण भगती के रस से लबालब भरा हुआ है, एसे शुद्ध भगत को भी भागवत कहा जाता है, तो अब यहाँ पर दो भागवत हो गए, एक गरंत भागवत और दुसरा भगत भागवत, अब प्रश्न खड़ा होता है, क्योंकि जहां दो चीज़ होती है न, वहाँ पर बड़ा प्रश्न तो होता ही है, कि यह दोनों में से महान कौन, तब प्रश्न होता है, कि गरंत भागवत महान है या भगत भागवत महान है, तब चैतनिया महाप्रभु कहत है कि ग्रंत भागवत से कोटी-कोटी गुना महान भक्त भागवत है इसलिए भक्त भागवत के मुख से ही भागवत कथा सुनने चाहिए क्योंकि ग्रंत वागवत को यदि आप अपने घर पर रखते हो उसे पढ़ते हो यदि ग्रंत वागवत की बात को ठीक से नहीं समझे तो ग्रंत वागवत तो कुछ बोलने वाला है नहीं लेकिन भक्त वागवत तो आपको कहेगा कि आप गलत हो और गलत रापर जाओगे तो थपड मारकर आपको बिठा देगा गलत चिज मत करो इसलिए भागवत सुनने के लिए सबसे पहले स्थान होना चाहिए और दूसरी चीज स्थान के साथ गान गान बजान तो जो पुरी टीम आई है कितनी भी सुन्दर कता हो लेकिन स्थान नहो तो आनन नहीं आएगा और स्थान के साथ साथ भागवत में गान भी होना चाहिए क्योंकि मैं मात्र बोलता रहूं बोलता रहूं बोलता रहूं तो फिर नीन आजाती है बीच बीच में गाना आजाए पुड़ा जान बजान हो जाए पुड़ा आनदा लेकिन कुछ लोग कटर वादी होते न वो कहते हैं कि आप लोग प्रभुपाद जी से गलत चल रहे हों प्रभुपाद जी कभी भी अपने प्रवचन में नहीं गाते थे और आप लोग ये भागवत कथा में गाना शुरू कर दियों आप ये सिद्दान से गलत जा रहे हों कुछ लोग बहुत-बहुत प्रश्न उठाते हैं बाल की बात वो दूरे हमारे इसकोन में भी प्रश्न उ प्रवचन में नहीं गाते थे क्योंकि उनका प्रवचन ही 45 मिनिट, 20 मिनिट, 25 मिनिट का होता था यदि गाना शुरू कर दे तो समयी ना मज़े लेकिन सिद्दान की बात यदि मैं आपको कहूं जो लोग ऐसा कहते न क्या आप लोग भागवत में गाते हो ये क्या नहीं प और शुगदेव को स्वामिने महराज परिक्षित को ये भागवत बोल कर नहीं सुनाया शुगदेव को स्वामिने महराज परिक्षित को ये भागवत गाकर सुनाया है आपको यदि थोड़ा सा व्याकरण का ज्यान है संस्कृत का ज्यान है भागवत खोल कर पड़ो ये भ इसलाठी भाषा बंगला भाषा तो भाषा में दो चीजा होते हैं गध्य और पद्य कमक्ला तो गध्य मादय पढदना और ん हेली कवीटाथ अलगवा डाना है तो यह भागवत के जितने भी श्लोक है यह गध्य में नहीं यह सारे शलोक पद्य में हैं इसको गा कर सुग्दे गोस्वामी ने सुनाया है ये तो हमारी लाचारी है हमारी परवश्टा है कि हम पूरा-पूरा नहीं गा सकते हैं क्योंकि हम केवल गाते रहें तो आपको समझ में नहीं आएगा इसलिए इसलोकों को गाते हैं फिर उसको समझाते हैं फिर गाते हैं फिर समझाते हैं तो बैलेंस बना रहता है थोड़ा साथ चाह रहता है तो अब तो इस प्रकार से गान होना चाहिए तो कभी-कभी कुछ लोग को प्रश्ण होता है ठीक है बागवत कता में स्थान भी होना चाहिए गान भी होना चाहिए लेकिन साथ साथ बजान भी होना चाहिए जो बजाने वाले तो बागवत कता में इसे बजाने की क्यों ज़रूरत है सीधा सीधा बोलते चलो मे room talking दिया कुछ पुरिशन करतें क्या सुखदेव गो स्वामि sensor के व्यक्ति नहीं ही ऊतो चिंद मई दे है वह तो रादा रानी के शुक थे अध्यात्मिक जगत में वैकुंट के राधा रानी का वो तोता था वो शुक था और तोता का कंट तो वैसे ही मधूर होता है तोता तो वैसे ही मधूर बोलता है और गाता है शुगदेव गोस्वामी जब बोलते थे तो उनके कंट से ही मदूर द्वनी, मदूर स्वर और मदूर संगित निकलता था और साथ-साथ उस समय वहाँ पर कुछ चिडिया, बेग्राउन म्यूजिक दे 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 थे वहाँ पर कुछ बादल, कुछ हवा, यह सब संगित में वातावर्ण बना देते थे अब क्या करे कल्यूग बढ़ने लगा, तो ऐसा वातावर्ण मिलना मुश्किल है इसलिए जैसे-तैसे-कैसे भी करके उस वातावर्ण को प्रकट करने के लिए यह संगित क्या वोशकता है और जब कथां के साथ-साथ संगित हो, तो सुनने में भी आनना है इतना आनन, इतना आनन के नीन आ जाती है ज्यान रहें, नीन ना आ जाए एक बार ऐसा हुआ था हम एक बार प्रवचन किये और प्रवचन के बाद सब लोग बाहर निकल रहे थे और में भी निकल रहा था दो बुढ़िया आपस में तरचा कर रहे थी आज तो प्रभुजी ने बहुत अच्छा प्रवचन सुनाया कि इतना अच्छा प्रवचन सुना कुछ लोग कहते हैं कि आप लोग ये दोती कुर्टा पहन लिए हो और बेकार बन गए हो संसार के लिए करते क्या हो आप कुछ लोग कहते हैं आप समाज के लिए संसार के लिए क्या करते हो तो हम लोग तो इतना ही कहते हैं हम संसार के लिए क्या करते हैं संसार वालों को सोने के लिए निद्रा की गोली लेनी पड़ती है लेकिन जिनको नीन नहीं आते हैं उनको फ्री में मुफत में यहां पर सुला देता है अब आजाओ भागवद में हमारे सारो गोम प्रभू मैंने सुना यहां पर आये जा होगे तेमें दो मन्तर जानता हूँ एक मंत्र जिसको बोलकर तुरन सब को सुला सकता हूँ बोले वो मंत्र कौन ओम नमो भगवते वासव देवाय यह जैसे ही प्रवचन शुरू होता है तो वहाँ से निद्रा शुरू होती है किसी को नीद आती है जूट नहीं कहूंगा सत्य बाद कहता हूँ कुछ लोग कथा में आते ही हैं सोने के लिए घर से निकलते ही हैं सोने का बंदोबस करके और जो सोने के लिए आते हैं वो आगे नहीं बैठते, वो पीछे बैठते, वो जलदी भी आगे तो आगे नहीं बैठे, वो पीछे से बैठना चुरू करेंगे क्यूकि आगे बीचे ने देख लिया और भीध notwend आठे, हम को बदिया तो पीछे प्रभुजी की नजर नहीं जाती है इसे पीछे बैटें और पीछे भी काहां बेढ़ेंगे खंबे का साहरा लेकर बैटेंगे जितने भी खंबे का साहरा लेकर बैटें पिछमा के जीए हगा मैं तो कोई सत्य घटना कह रहा हूं ऐसा ही एक गाउं था और उसमें भागवत कथा चल रही थी और उसमें एक लड़की आती थी कथा सुनने के लिए बहुत अच्छे से कथा सुनती थी और अपने पिता जी को कहती थी पिता जी हमारे चारमोशी गाउं में बहुत अच्छी कथा हो रही है आप सुनने के लिए आओ ना पिता जी के तो जा मुझे नहीं आने बोले पिता जी लाल गोई प्रभु आए आप आओ एक बार तो कता सुनने के लिए बोले मुझे नहीं आना है उस लड़की ने बहुत-बहुत जब फोर्स किया तब पिता जने का ठीक है चलो एक दिन आ जाओंगा अब भागव फिरीड़ आप खंबे का ठेका लेकर बैठाता इसलिए भागवत चुरू हो ते उसको नीधाना शुरू हो गयर है एक खुला पंडाल था, आप जानते हैं, गाउं होता है, एक खुला पंडाल होता है, तो कुते घुमते रहते हैं, कभी-कभी कुते पंडाल में भी आ जाते हैं, घुमते रहते हैं, भक्तो का भाव इतना होता है, सोचते हैं, कुता भी विचारा सुनने के लिए हो, खड़े कुट्य को भगाते नहीं है अब ये खamba का सारा लेकर सोया हुआ और इसको सोते हुवे मौ खुला रखने की आदत नहीं है से मौ खुला कर सोया था और आप तो जानता है कुट्टा तो खंबा ढूणता ही रहता है जूट नहीं बूल रहा हूं सत्य कुत्य ने वही खंबा चुना आप लोग बुद्धी मान हो क्या आगे कहूं समझ गया ना कुछ लोग कल सोवे बातरूम में खड़े-खड़े हसेंगे कुछ लोग की बुद्धी ठुबलाइट जैसी होती है दीरे दीरे खुलती है कथा समाब तो हुई सब लोग खड़े हुए और खड़े होकर जब सब लोग बाहर निकल रहे थे बोले आज तो क्या कथा हुई कथा प्रभुजी के मुख से गंगा सरीता की धारा बहे रही थी बिलकुल अम्रित का प्रवा हो रहा था سب लोग बोलने लगे आज तो प्रभुजी ने हमको अमृत पिलाया अमृत पिलाया अमृत पिलाया तब तक वो लड़की का बाब बुला अमृत तो मैंने भी पिया लेकिन थोड़ा खारा था अब लोगोंने कफा अमृत पिया और उसने कुछ अलगी पि लिया अब आप कोगे आप हमें क्यों सुना रहे हो आपके साथ कहीं ऐसा न हो जाए देखो प्रभुज ने खंबे का सारा छोड़ दिया गुद्धिमान तो कहीं आपके साथ ऐसी नोबत न आ जाए इसलिए कल जब आएंगे तो आगे से ही बैटना शुरू किजिए और खंबे का सारा मतली तो मैं सुना रहा था कथा में क्या क्या होना चाहिए सबसे पहले स्थान स्थान के साथ साथ गान और गान के साथ साथ बजान और उसके साथ साथ और भी एक चीज़ चाहिए वो है आपका ध्यान अब कथा में स्थान भी अच्छा हो गान भी अच्छा चल रहा हो और बजान भी अच्छा चल रहा हो लेकिन आपका ध्यान ही नहोतो पूँआ है कोई मतलब नहीं कभी-कभी ऐसा होता है हम लोग शरीड से तो आ जाते हैं क्या करें परमात्मा प्रभु ने बुलाया है और वो देखते रहते है कुछ लोग कैसे भी करके शरी प्रमिश्य पर हो है शरी से आ गय है कुछ लोग शरी से तो यहां पर आ जाते हैं लेकिन मन को घर पे छोड़कर आते हैं अट मन घर पर होता है बच्चे क्या कर रहे होंगे क्या पती क्या कर रहा होगा भोजन कैसे बने इसे होताइए तो पूरा फल नहीं दुछेगा इसलिए ध्चान भी बहुत मुझा पर्णा तो नारज जी कथा का आयोजन करने वाले थे सनकादिको ने कहा स्थान चाहिए नारज जी ने कहा कि हरिद्वार में आनंदवन जो है सबसे अच्छा स्थान है वहाँ पर हम कथा करेंगे बोले कथा में तो प्रसाद भी होना चाहिए बिना प्रसाद की कथा पूर्ण नहीं होती है बोले आनंदवन में बहुत सुन्दर फल लगे हुए है जितने भी शुरता आएंगे सब को फल खिलाएंगे तो इस परकार से बहुत सुन्दर कथा का योजन किया गया ये चार वक्ता हुए और ये बात पता चलते ही संसार से सब लोग कथा सुनने के लिए वहाँ पर उपस्तित हुने नगे और जैसे ही कथा प्रारम होने जा रही है ये बात भक्ती मारानी के कान में गई ग्यान और वेराग्य के कान में गई उनकी आँखे खुल गई कथा शुरू नहीं हुई है कथा होने वाली है ये सुनते ही ग्यान और वेराग्य के खड़े हो गए और खड़े होकर व्रिंदावन से हरिद्वार चले गए बक्ती ग्यान और वेराग्य ये तीनों ने बैड़ कर इस भागवत कथा का श्रवन किया और भक्त वे एक दिन दो दिन तीन चार पाँच छे साथ जब सात्वा दिन भागवत गता की पुर्णा होती हो रही थी उस पुर्णा होती के समय नाम संकिर्टनम यस्य उस भागवत गता में किर्टन होने लगा और उस किर्टन में संसार के सभी रुशिमुनी सभी भक्त सब लोगने भागलिया इंद्र स्वर्ग से आये और मृदंग बजाने लगे पहलाद महाराज करताल बजाने लगे गंदर्व आये किन्र आये सब लोग अपने स्थान से तोस हरिदवार नाम के शित्र में आ कर उस भ प्रगवान के नाम का पूर्ण रुप से गिर्तन करने लगे और उस समय साक्षात बगवान रुष्णु आपर प्रकट हो गये हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 आए इस कता में आप सब्वां भाग लिए सब्व प्रेम से गाईए रहे दे खिशे नाहरो बेम्जे Hare Krishna, Hare Krishna Krishna, Krishna Hare, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare बक्ति मारानी ज्यान वर विराग्य नाचने लगे हैं समस्त देवता गंदर किनर यक्ष संसार के समस्त रुशिमुनी एक साथ एक स्वर से नाशन लगे भगवान विश्णु प्रकट हो गए सब लोगों ने मिलकर आथ जोड़कर प्राम किया भगवान विश्णु को पूछा गया के प्रभू भक्ती मारानी जिवित हो गई यान विराक्य जिवित हो गए अब इस भक्ती मारानी को कहां स्थान दिया जाए अब इस भक्ती मारानी को कहां वास दिया जाए दब उस समय भरी सरा में भगवान विश्णु ने एलान किया कि इस संसार में जहां पर मेरे भक्त इस भागवत कता का श्रुवन कर रहे हो और जो भक्त मेरे नाम का किर्दन कर रहे हो उनके रदे में भक्ती ज्ञान और विराग्य का वास हो जाएगा आँ हरे किशना! झाल झाल